Hello friends, welcome to my channel let's achieve excellence. तो फ्रेंड्स, ये है हमारा organizing चैप्टर का पार्ट टू। ऑलरेडी पार्ट वन है, अगर आपने नहीं देखा है तो मैं आई बटन पे लिंक दे दूंगी, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम पढ़ने वाले हैं steps for the process of organizing, यानी organizing जब आप अपने बिजनेस में कर रहे हो तो वो होता कैसे है, क्या स्टेप्स फॉलो होते हैं। सबसे पहला है clarification of objectives. Before formation of organizational structure it is necessary to have the clearly defined goals and its proper understanding. आप जब organizing करने वाले हो उसके पहले ही आपको अपना गोल क्लियर कर लेना है, अपने गोल्स को प्रॉपर तरीके से समझ लेना है कि आखिर हम लोग अचीव क्या करना चाहते हैं, आखिर हम लोग को क्या गोल अचीव करना है फ्यूचर में। जैसे क्या पता कोई नई बिजनेस हो तो उसे एक साल के अंदर पाँच करोड़ का टर्नओवर कंप्लीट करना हो, या फिर कोई थोड़ी अच्छी कंपनी हो तो उसे क्या पता एक साल में बीस करोड़ का टर्नओवर करना हो। तो सबसे पहले आपको अपना गोल क्लैरिफाई करना है, उसे अच्छी तरह से समझना है, यही फर्स्ट स्टेप है। सेकंड है लिस्ट ऑफ फंक्शंस। एक बार आपने अपने गोल्स बना लिए, यानी कि after having clearly defined goals with the help of organizational structure the list of work to be done is prepared. At the time of preparing such a list, it is ensured that not a single task is left or it is repeated. मतलब एक बार आपने अपना गोल बना लिया तो अब आपको क्या करना है, उन कामों का लिस्ट बनाना है, उन कामों का लिस्ट बनाना है जो आपको अपने बिजनेस यूनिट में करवाना है। और जब आप वो लिस्ट बना रहे हो तो ये बात का ध्यान रखना कि कोई भी काम डबल डबल ना लिख दो या फिर कोई काम रह ना जाए। इसीलिए जब वो लिस्ट बन जाए तो उसे डबल चेक भी कर लेना चाहिए। थर्ड है departmentation of function. So once the list of functions is prepared, the work area similar in nature are classified and similar functions are placed together. Then the division of work is done accordingly. अब ये क्या है, तो एक बार आपने सारे फंक्शन का लिस्ट बना लिया, यानी आपने वो सब लिस्ट बना लिया जो आपको करवाना है, तो अब आपको क्या करना है, उन सारे कामों को क्लासीफाई करना है और जो जो सिमिलर है उसे एक साथ रख देना है। तो देखो एग्जाम्पल से समझो, समझ आएगा। अब समझ लेते हैं कि मेरा कोई बिजनेस यूनिट है और मैंने अपना ऑब्जेक्टिव्स क्लियर कर लिया और मैंने वो लिस्ट भी बना ली कि मुझे अपने एम्प्लॉय से क्या काम करवाना है। तो अब वो जो लिस्ट है ना मेरे पास, उसमें मैंने लिखा है, समझ लो मेरी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, तो मैंने उसमें लिखा है कि ये दो एम्प्लॉयज़ ए और बी, ये दोनों टायर्स बनाएंगे, सी और डी ये लोग स्टीयर बनाएंगे, ये और ई और एफ ये लोग ब्रेक्स बनाएंगे, ऐसे ऐसे मैंने लिखा हुआ है।
तो ये सारे लेकिन काम क्या कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग का ये लोग काम कर रहे हैं ना, तो इन सब का काम कहीं ना कहीं सिमिलर है, तो मैं इन लोग को एक ग्रुप में डाल दूंगी। तो इसीलिए कहा गया है कि similar functions are placed together, मतलब जो जो काम एक जैसे है उनको मैं एक ग्रुप में डाल दूंगी। लेकिन ये तो एग्जाम्पल था, एक्चुअली में काम कैसे डिवाइड किया जाता है, purchase area, sales area, accounts area etcetera. यानी कि परचेज एरिया में कितने काम सेम आ रहे हैं तो उनको एक ग्रुप में, सेल्स एरिया में कितने काम सेम आ रहे हैं तो उनको एक ग्रुप में, अकाउंट्स एरिया यानी कि अकाउंटिंग करने का काम कितने लोग वही काम कर रहे हैं तो उनको एक ग्रुप में रख देते हैं। तो ये है डिपार्टमेंटेशन ऑफ फंक्शन। फोर्थ है to determine departmental position and abilities. Once when the work is departmentalized properly, the task to have proper persons to handle the responsibilities are created as per positions and abilities are planned accordingly. अब हमने ऊपर वाले पॉइंट में ये देखा कि हमने बहुत सारे ग्रुप बना दिए, तो अब हम क्या करेंगे कि उन ग्रुप्स के हेड को डिसाइड करेंगे, यानी उन ग्रुप का कोई हेड बनाएंगे। अब वो ग्रुप या डिपार्टमेंट का हेड जब हम बना रहे हैं तो हमें ठीक तरह से देखना है कि क्या उसमें एबिलिटीज़ है जो हम उसको पोजीशन दे रहे हैं, क्या उसके हिसाब से उसके अंदर एबिलिटीज़ है, क्या वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को हैंडल कर पाएगा। ये सब देखते हुए ही हमें हर पोस्ट पे कोई ना कोई हेड बनाना है। फिफ्थ है the delegation of power and responsibilities. अब आपने बहुत सारे हेड्स बना दिए, जैसे divisional heads, sub divisional heads. अब आपको क्या करना है, इन्हें फाइनल कर देना है कि हाँ आप ही हेड हो, और अब इन्हें कुछ पावर दे देना है, आपको कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देनी है ताकि वो लोग अपने काम को ठीक तरह से परफॉर्म कर सके। सिक्स्थ है इस्टेब्लिशमेंट ऑफ इंटर रिलेशनशिप। एक बार आपने उन सबको अच्छी तरह से वर्क डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, आपने उन्हें पावर और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी दे दी, तो अब आपको उन सबके बीच में एक इंटर रिलेशन बनाना होगा। सेवेंथ है टू प्रिपेयर ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट, यानी एक बार आपने सब कुछ सबको सही तरह से बता दिया कि कौन क्या पोस्ट संभालने वाला है, सबको पोजीशन आपने बता दिया, तो एक बार आपको क्या करना है, एक चार्ट बना देना है और नोटिस बोर्ड पे लगा देना है ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना हो किसी को भी। तो आज के लिए इतना ही, कल के वीडियो में देखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड आओ।